Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं राष्ट्रीय आय योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा के कुछ प्रश्नों को। आज हम फिर से सॉल्व करेंगे विज्ञान के कुछ नए 35 प्रश्नों को। चलिए फटाफट से अपने प्रश्नों पर आते हैं। हमसे कह रहा है कि जिस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त ना किया जा सके वह होता है। ध्यान देंगे, पर्दे पर प्राप्त ना किया जा सके पूछा है, तो जिसको हम प्राप्त नहीं कर पाते हैं उसे हम कहते हैं आभासी प्रतिबिंब। इसे पर्दे पर तो नहीं प्राप्त किया जा सकता बच्चों, लेकिन इसका फोटो लिया जा सकता है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है पादपों में जल का परिवहन होता है। ये क्वेश्चन हमने लास्ट वीडियो में भी सॉल्व किया था। ज से जाइलम, जा से जल, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा हमारा बच्चों। नेक्स्ट देखिए, किसी सामान्य व्यक्ति की विश्राम अवस्था में सामान्य श्वसन दर होती है, तो कितनी होती है बच्चों? ये होती है आपका ऑप्शन बी 15 से 18 मिनट प्रति मिनट, यानी 15 से 18 बार प्रति मिनट, एक मिनट में 15 से 18 बार। जबकि बच्चे जो पैदा होते हैं उनकी कितनी होती है? 44 प्रति मिनट, यानी एक मिनट में वो 44 बार सांस लेते हैं, बहुत जल्दी जल्दी सांस लेते हैं। नेक्स्ट हमसे पूछ रहा है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? तो हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन की खोज सर जे जे थॉम्सन ने की। कब की? अठारह सौ सत्तानवे में की। इलेक्ट्रॉन पे कौन सा आवेश होता है? इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है। इलेक्ट्रॉन कहाँ पाया जाता है? ये नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रयोगशाला में ऑक्सीजन बनाने के लिए पोटेशियम क्लोरेट के साथ क्या मिलाया जाता है? तो पोटेशियम क्लोरेट के साथ मैंगनीज डाइऑक्साइड मिलाया जाता है बच्चों, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र है, तो कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र है सी ए सी ओ थ्री। इसे हम चूना पत्थर या संगमरमर भी कहते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कोशिकाओं की क्रिया में, यानी कोशिकीय क्रियाओं का नियंत्रण करने वाला अंग है। जो कोशिका में क्रियाएं होती हैं उसका नियंत्रण कौन करता है? तो इसका नियंत्रण बच्चों करता है हमारा केंद्रक। केंद्रक के अंदर डीएनए पाया जाता है जो पूरी कोशिका के सभी कार्यों का नियंत्रण करता है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक क्या है? तो वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन यानी एक दशमलव तीन होता है बच्चों। चलिए आगे बढ़िए। लोगे लोहे पर लगी जंग का रासायनिक सूत्र है, तो लोहे पर जो जंग लग जाती है बच्चों उसमें नमी भी जुड़ जाती है, तो वो होता है F E two O three into X H two O. देखिए यहाँ पानी जुड़ा हुआ है ना, तो नमी भी जुड़ जाती है। चलिए इसी से आप पहचान लेंगे। नेक्स्ट कह रहा है डेनियल सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो डेनियल सेल में विद्युत अपघट्य होता है कॉपर सल्फेट। डेनियल सेल एक प्रारूपिक सेल है, इस सेल में दो प्रकार के विलयन होते हैं, एक कॉपर सल्फेट और दूसरा जिंक सल्फेट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी सीएनजी, इसको इंग्लिश में कहते हैं कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का मुख्य अवयव है। तो इसका मुख्य अवयव क्या है बच्चों? इसका मुख्य अवयव है मीथेन। क्या सही हो जाएगा? Methane, option B. तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? Option B methane. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है वृद्धा अवस्था के साथ उत्पन्न होने वाला दृष्टि दोष है, यानी जैसे जैसे हम बूढ़े होते हैं वैसे वैसे हमें कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो इसे कहते हैं जरा दृष्टि दोष, ऑप्शन सी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं प्रिसबायोपिया। वृद्धावस्था के कारण ऑक्सीजन की समंजन क्षमता घट जाती है, ये समाप्त हो जाती है, इसलिए व्यक्ति ना तो दूर की और ना ही निकट की वस्तुएं देख पाता है। नेक्स्ट है ऊर्जा का अनवीकरणीय स्रोत। अनवीकरणीय यानी जिसे बार बार प्राप्त ना किया जा सके, तो ऑप्शन डी पेट्रोल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकाश की किरण जिस सतह पर पड़ती है उसे क्या कहते हैं? तो प्रकाश की सर जो हमारी किरण है वो जिस सतह पर पड़ती है बच्चों उसे हम क्या कहेंगे? आपतित किरण। आने वाली किरण को क्या कहेंगे? आपतित किरण। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर प्रश्न पूछ सकता था जिस सतह पर पड़ती है, तो सतह पूछा होता तो उसको हम कहते समतल पृष्ठ या कोई पृष्ठ, लेकिन चूंकि ऑप्शन में आपतित किरण दिया इसलिए हम आपतित किरण को लगाएंगे। नेक्स्ट हमसे पूछ रहा है हेपेटाइटिस बी किस से फैलता है? तो हेपेटाइटिस बी बच्चों वायरस से फैलता है। किस वायरस से फैलता है बच्चों? एंटेरा वायरस से फैलता है। इस रोग में क्या होता है? यकृत में सूजन आ जाती है जिससे लीवर का जो आकार है वो बढ़ जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, दहन एक क्रिया है, ये हमने हर वीडियो में किया हुआ है बच्चों, ऑप्शन ए ऑक्सीकरण। पौधे का पारिस्थितिक तंत्र का कौन सा घटक बनाते हैं, यानी पौधे जो हैं वो पारिस्थितिक तंत्र के कौन से घटक हैं? तो ये पौधे हम जो है ऑप्शन सी उत्पादक में आते हैं बच्चों। चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। यदि किसी परमाणु में 12 न्यूट्रॉन हैं और उसका परमाणु क्रमांक 11 है तो इस परमाणु में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तो ध्यान देंगे कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर होती है परमाणु क्रमांक के, यानी कि प्रोटॉनों की संख्या के, तो चूंकि वो 11 है तो इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे? 11। ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट कह रहा है कि उत्तल लेंस की आवर्धक लेंस की तरह काम करता है। जब वस्तु को लेंस के सामने रखते हैं, कहाँ पर रखते हैं ये पूछ रहा है, तो प्रकाशिक केंद्र और फोकस के बीच में जब हम रखते हैं तभी वस्तु का आभासी सीधा और वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तब यह आवर्धक लेंस की तरह काम करता है। हमसे एक क्वेश्चन आता है कि सूक्ष्मदर्शी में कौन सा लेंस यूज होता है, तो उत्तल लेंस यूज होता है बच्चों। जबकि दांत देखने के लिए जो डॉक्टर यूज करते हैं वो कौन सा है? अवतल लेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है? ये हमने लास्ट वीडियो में भी लगाया था, चाल बराबर दूरी बटा समय, ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि एक सरल लोलक 20 दोलन पूरे करने में 32 सेकंड लिखता है, तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? तो हमें पता है बच्चों कि देखिए दोलनों की संख्या इसमें दी हुई है 20, तो एक सेकंड में 32 सेकंड में 20 दोलन करता है, तो एक दोलन पूर्ण करने में कितना समय लगेगा, वही उसका आवर्तकाल होगा। तो एक सेकंड पूर्ण करने में हम लिखेंगे बत्तीस बटा बीस, ठीक है, बत्तीस बटा बीस, तो कितना सेकंड लगेगा, एक दशमलव छः सेकंड, और यही इसका आवर्तकाल हो जाएगा। आवर्तकाल क्या होता है? एक दोलन पूर्ण करने में लगा समय हम सरल लोलक का आवर्तकाल कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नियत चाल से गति करने वाली वस्तु की दूरी समय ग्राफ होता है। दूरी समय ग्राफ कैसा होता है बच्चों? एक सरल रेखा होता है। जब नियत चाल से गति करती है तो दूरी जो है वो समय के साथ साथ एक तरह से बढ़ती है, तो इस तरह का ग्राफ मिलता है। तो ये ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही हो जाएगा। बाईस, एक सरल रेखा प्राप्त होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्रेफाइट में एक कार्बन परमाणु अन्य कितने परमाणुओं से जुड़ा होता है? तो ग्रेफाइट में बच्चों एक कार्बन परमाणु अन्य तीन कार्बन परमाणुओं से जुड़ा होता है और यह षटकोणीय रेखीय संरचना बनाता है, ठीक है, याद रखेंगे। और जबकि डायमंड में चतुष्फलकीय होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, यह आपके एग्जाम में आ सकता है। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया ऊष्मा शोषी क्रिया है। ऊष्मा शोषी मतलब ये ऊष्मा का अवशोषण करती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सूक्ष्म जीवों द्वारा मृत पादपों पर क्रिया करने से बनने वाला उत्पाद, तो क्या बनता है? ह्यूमस बनता है बच्चों, खाद जिसको हम कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल अम्ल है? तो यहाँ पर जो हमारा दिया हुआ है बच्चों उसमें हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल दोनों जो हैं वो प्रबल अम्ल हैं। तो आप यहाँ पर बी भी लगा सकते हैं और डी भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे नाइट्रिक अम्ल भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आप डी लगाएंगे, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। चलिए आगे बढ़ते हैं। कीटों को पकड़कर अपना आहार बनाने वाले पादप का नाम है, यानी कीट भक्षी पौधा कौन है इसमें? तो कीट भक्षी है घटपर्णी, जबकि अमरबेल क्या है? अमरबेल परजीवी पौधा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, परजीवी कहीं कहीं इसको सहजीवी भी लिखा होता है। पित्त रस संग्रहित होता है, देखिए फिर वही प्रश्न आ गया, संग्रहित मतलब इकट्ठा होता है, कहाँ पे? पित्ताशय में, और बनता कहाँ है, निर्माण कहाँ होता है? यकृत में। चलिए आगे बढ़ते हैं। रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन होता है किसके द्वारा होता है? हीमोग्लोबिन के द्वारा होता है बच्चों।
वायुमंडल में ऑक्सीजन का प्रतिशत है 21% ऑक्सीजन होती है बच्चों, जबकि शून्य दशमलव शून्य थ्री तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होती है। सबसे ज़्यादा 78% हमारी नाइट्रोजन गैस होती है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कीट की हानिकारक अवस्था है, यानी जो कीड़ा होते हैं उनकी हानिकारक अवस्था कौन सी है। तो अब ध्यान देंगे कि इसमें लार्वा और वयस्क दोनों है, तो यहाँ पे आप बी भी लगा सकते हैं और डी भी लगा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोयले का ऊष्मीय मान है, कोयले का ऊष्मीय मान मतलब कोयला जलाने पर हमें कितनी ऊष्मा मिलती है, तो कोयले का ऊष्मीय मान 25 से 33 किलो जूल प्रति ग्राम है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड मैं सही कर लूँ इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्थायी चुंबक बने होते हैं। स्थायी चुंबक किसके बने होते हैं बच्चों? स्थायी चुंबक जो है वो लोहा, निकिल, कोबाल्ट की मिश्र धातुओं से बने होते हैं। इनको कृत्रिम वृद्धियों द्वारा बनाया जाता है। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारे सही हो जाएंगे बच्चों। नेक्स्ट कह रहा है जब एक वस्तु से इलेक्ट्रॉन दूसरी सतह पर चले जाते हैं तो वस्तु क्या हो जाती है। अब ध्यान देंगे होता क्या है, ये हमारा नाभिक है, ठीक है, इसमें हमारे प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, जबकि हमारे इलेक्ट्रॉन जो हैं वो यहाँ चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन पर होता है माइनस और प्रोटॉन पे होता है प्लस। जब तक परमाणु उदासीन होता है जब तक दोनों बैलेंस होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन इधर चला गया, बाहर चला गया, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कम हो गया यानी माइनस कम हो गया, तो बढ़ेगा कौन बच्चों, प्लस। तो यानी परमाणु कैसा हो जाएगा, धनावेशित हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, धनावेशित। चलिए I hope आपको समझ में आया होगा। बच्चे गलती कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन देख के माइनस लगा देते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन अगर बाहर जा रहा है तो परमाणु धनावेशित होगा। नेक्स्ट कह रहा है छोटी माता रोग सूक्ष्म जीव से होता है, वह सूक्ष्म जीव कौन सा है? तो छोटी माता रोग जो है बच्चों वो आपका वेरीसेला जोस्टर नामक विषाणु द्वारा होता है। तो ये ऑप्शन ए जो है ये हमारा सही हो जाएगा। यहाँ पर बच्चों हमारे 35 प्रश्न समाप्त होते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में सामाजिक विषय के कुछ प्रश्नों के साथ, और मैं कोशिश करूंगी कि आपको थोड़े से मानसिक योग्यता परीक्षण के भी प्रश्नों को हल करा सकूं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।